इस वीडियो में मैं आप से सियर करने वाली हूं कि हरी मिर्च अथवाल लाल मिर्च को काटने से हाथों में होने वाले जलन को हम किस परकार से दूर कर सकते हैं इस वीडियो में मैं आपको जो भी उपाय बताने वाली हूँ उनको अपनाने से पहले आपको किसी हैंड वास से अच्छी तरह से हैंड वास कर लेना है उसके बाद इन उपायों को अपनाना है सबसे पहला उपाई जो आप कर सकते हैं वो है सहित का यूज करना सहित को हातों ने ले ले लेना है और बस इसे अपने हातों पर अच्छी तरह से लगा लेना है थोड़ी दिर इसे लगा रहने देना है जब जलन सांत हो जाए तो साथा पानी से हाथों को धो लेना है दूसरा उपाय है ऐलोबरा जेल का यूज़ तो आप फ्रेस ऐलोबरा जेल का यूज़ कर सकते हैं नहीं तो आप घर में जो भी जो एलोबरा जल लगा हूँ उसका भी उसकर सकते हैं एलोबरा को इस तरह इसे काट लेना है और उसका जो जेल निकले उसे अपने अच्छी तरह से अपने हाथों पर चारों तरफ से लगा लेना है और इसके बाद जब जलन सांत हो जाए तो हैं मलाई मलाई कभी आप यूज कर सकते हैं सेयम गीगी तरह इससे हमें अच्छी तरह से हाथों पर लगा लेना है और जब जलन सांत हो जाए तो हाथों को साधा पानी से धोल देना है छटा उपाए है मिल्क का यूज करना मिल्क में अपने हाथों के इस तरह से डिप कर लेना है और नई तो उसे अपने हाथों पर चारों तरफ लगा लेना है और जब जलन आपकी सांत हो जाए तो इसे साधा पानी से धोलेना है साथमा उपाए है नारियल के तेल का यूज करना आपको थोड़ा सा नारियल का तेल ले लेना है और उसे अपने हाथों पर अच्छी तरसे लगा लेना है जब आपकी जलन सांत हो जाए तो उसे साधा पानी से दोलेना है आठमा उपाए है गुलाब जल को लगाना गुलाब ले लेना है और उसे हाथों पर अच्छी तरह से लगा लेना है जब जलन सांत हो जाए तो हाथों को साज़ा पानी से दो देना है दसवां उपाए हैं ठंडे पानी से हाथों को दोना या फिर ठंडे पानी में हाथों को दोना तो दोनों ही आप उपाई कर सकते हैं इसके अलावा आइस क्यूब का भी आप इस्तमाल कर सकते हैं 11 वाँ उपाई है टूठ पेश का यूज करना जलन होनी पर आपको थोड़ा सा टूठ पेश ले लेना है और उसे अपने हाथों पर लगा लेना है जब जलन सांथ हो जाए तो साधा पानी से हाथों को धोलीना है आई हो फ्रेंड्स वीडियो आपको यूस्फुल लगा होगा अगर आपको यूस्फुल लगा है तो लाइक कीजिए, सेल कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राब कीजिए थैंक्स पॉर वाइज